Piezoelectric lighter 3000 वोल्ट का स्पार्क जनरेट करते हैं और इस हाई वोल्टेज स्पार्क से ज्वलनशील गैस को आसानी से जलाया जा सकता है। तो हमारे घर में जो गैस का लाइटर होता है वह बहुत पावरफुल साइंस को काम में लेता है। इन सभी लाइटर का working principle सेम है, कंस्ट्रक्शन अलग हो सकती है। जब हम लाइटर को ऊपर से प्रेस करते हैं तो इसके अंदर एक स्प्रिंग होती है जो लोड होती रहती है। जब स्प्रिंग फुल लोड हो जाती है तो अपना पूरा फोर्स हैमर पर लगाती है और हैमर स्पीड में जाकर piezoelectric crystal से टकराता है और टकराते ही एक जबरदस्त 3000 वोल्ट तक का स्पार्क जनरेट होता है, जिससे हम गैस को आसानी से जला लेते हैं। डॉक्टर्स जो stethoscope यूज करते हैं उसके पीछे भी piezoelectric electricity ही काम करती है। तो इस छुपी हुई इलेक्ट्रिसिटी को जानने की कोशिश करते हैं। piezoelectric crystal में कुछ इस टाइप का एक मटेरियल होता है जिस पर जब हम प्रेशर डालते हैं तो वह प्रेशर एनर्जी को electric energy में कन्वर्ट कर देता है। पाइजो इलेक्ट्रिसिटी के लिए जो मोस्ट कॉमनली क्रिस्टल को काम में लिया जाता है उसका नाम है silicon dioxide, जिसको पॉपुलरली क्वार्ट्ज के नाम से भी जाना जाता है। Silicon dioxide crystal दिखने में कुछ इस टाइप का होता है। जब इस क्रिस्टल को हम थोड़ा सा राइट एंगल पर कट करके इसके एक टुकड़े को प्रेस करते हैं तो यह कुछ ना कुछ वोल्टेज जरूर प्रोड्यूस करेगा। इस चीज को थोड़ा सा और बेहतर समझने के लिए हमें एटम्स के लेवल पर जाना पड़ेगा। silicon dioxide का एटॉमिक स्ट्रक्चर कुछ ऐसा दिखाई देता है जो देखने पर हमारे मीडिया की तरह कुछ कम ही समझ आता है, लेकिन यदि इसको हमने जिस तरीके से कट किया है उसी एंगल से देखें तो हमें एक परफेक्ट सिमेट्री दिखाई देती है और इस सिमेट्री को हम ध्यान से देखें तो हमें एक हेक्सागोनल बनता हुआ दिखाई दे रहा है। इस पूरे लेटिस स्ट्रक्चर को समझने से बेटर है कि हम एक हेक्सागोनल की वर्किंग को देख ले कि किस तरीके से यह स्ट्रक्चर प्रेशर को electric energy में कन्वर्ट कर देता है। अब silicon dioxide मतलब यहाँ पर सिलिकॉन और ऑक्सीजन के एटम्स ही अवेलेबल होंगे, तो इस स्ट्रक्चर के अंदर तीन ऑक्सीजन एटम और तीन ही सिलिकॉन एटम अवेलेबल है। एक बार इस हेक्सागोनल को साइड में रखकर ऑक्सीजन और सिलिकॉन का बिहेवियर देख लेते हैं। ऑक्सीजन और सिलिकॉन एटम्स एक इलेक्ट्रॉन को शेयर करेंगे, लेकिन ऑक्सीजन के एटम की साइज छोटी होती है, इसलिए जो इलेक्ट्रॉन होता है वह न्यूक्लियस के पास में होता है, तो न्यूक्लियस इलेक्ट्रॉन को अपनी तरफ अट्रैक्ट करने की कोशिश करेगा, इसलिए ऑक्सीजन इस शेयरिंग इलेक्ट्रॉन पर ज्यादा फोर्स लगाएगा सिलिकॉन से, तो जो शेयरिंग इलेक्ट्रॉन है उसका झुकाव ज्यादा ऑक्सीजन की तरफ रहेगा। अब झुकाव कितना भी ऑक्सीजन की तरफ हो लेकिन मिलेगा तो यह ऑक्सीजन को भी नहीं। यदि आपको पता हो तो इलेक्ट्रॉन का चार्ज नेगेटिव होता है, इसलिए ऑक्सीजन एटम अपने पास में बैठे हुए इलेक्ट्रॉन को देखकर नेगेटिव टर्मिनल की तरह रिप्रेजेंट करेगा और इसी चीज को इलेक्ट्रोनेगेटिविटी बोलते हैं। अब रही बात सिलिकॉन की, तो इलेक्ट्रॉन सिलिकॉन से थोड़ा दूर चला गया है तो यह अपने आप को पॉजिटिव चार्ज की तरह रिप्रेजेंट करेगा। अब दोनों एटम्स का सेंटर ऑफ चार्ज कुछ इस पॉइंट पर आकर रुक जाएगा। अब सेंटर ऑफ चार्ज का मतलब है यह जो बीच में फंसा हुआ इलेक्ट्रॉन है इसको ना ही तो ऑक्सीजन अपने पास में लेकर जा सकता है ना ही सिलिकॉन। इस पॉइंट पर आने के बाद में दोनों एटम का जो फोर्स है वह इक्वल हो गया। बस सिंपल सी कहानी है।
दोस्तों एनिमेशन इंडस्ट्री बहुत ग्रो कर रही है तो एकदम राइट टाइम है इसमें एंटर करने का। यदि आपका थ्री में इंटरेस्ट है तो अभी से कोर्स ज्वाइन करके थोड़ा थोड़ा टाइम इसको देते रहिए तो टाइम के साथ में आपकी स्किल बहुत ज़्यादा बेहतर हो जाएगी। और अपने इंडिया में इसका मार्केट बहुत ही ज़बरदस्त चल रहा है। लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, हमारी तरफ से आपको फुल सपोर्ट रहेगा। तो स्वागत है आपका हमारे थ्री वर्ल्ड में। Now back to the point. अब यदि हम वापस हेक्सागोनल स्ट्रक्चर को देखें तो तीनों पॉजिटिव एटम्स का सेंटर ऑफ चार्ज मिलकर यहाँ पर होगा और तीनों नेगेटिव एटम का भी सेंटर ऑफ चार्ज मिलकर यहीं पर ही होगा। जिस तरीके से सेंटर ऑफ मास होता है ठीक वैसा ही यह होता है। अब इस कंडीशन में जब हम इन एटम्स पर प्रेशर डालेंगे तो ये कंप्रेस होने लगेंगे और सेंटर ऑफ चार्ज कुछ इस तरीके से बदल जाएगा। यदि तीनों पॉजिटिव एटम को देखें तो इनका जो एवरेज चार्ज है वह कुछ इधर शिफ्ट हो जाएगा इन दोनों पॉजिटिव की तरफ, और जो एवरेज नेगेटिव चार्ज है वह कुछ इधर की साइड में शिफ्ट हो जाएगा इन दोनों नेगेटिव की तरफ। अब यदि आप ध्यान से देखोगे तो आपको पॉजिटिव एंड नेगेटिव टर्मिनल यहाँ पर दिखाई दे रहे हैं, यानी यहाँ पर इलेक्ट्रिक फील्ड अवेलेबल है। ठीक इसी तरीके से जब पूरे स्ट्रक्चर पर फोर्स अप्लाई होगा तो हर जो हेक्सागोनल है वह पॉजिटिव एंड नेगेटिव चार्ज की तरह रिप्रेजेंट होगा। और सिंप्लिसिटी के लिए यह जितने भी चार्ज है इनको हम एक बैटरी या सेल समझ सकते हैं और इन सभी का सीरीज और पैरेलल कनेक्शन बनाकर इस वोल्टेज को कलेक्ट किया जा सकता है। अब दोस्तों यहाँ पर आपके लिए एक क्वेश्चन है, जो पॉली और मोनोक्रिस्टलाइन सोलर पैनल होते हैं उनमें कौन से मटीरियल को काम में लिया जाता है? थोड़ा सा आपको अपने दिमाग को यूज में लेना है, इस वीडियो को पूरा देखने पर आपको इसका जवाब भी मिल जाएगा। अब जो हमने silicon dioxide का एक पीस कट किया था उस पीस की मोटाई ज़्यादा होगी तो कुछ इस तरीके से पैरेलल सेल और बनते जाएंगे एंड उसकी चौड़ाई ज़्यादा होगी तो सीरीज कनेक्शन और ज़्यादा लंबा बनता जाएगा और हमें ज़्यादा वोल्टेज मिलेगा। तो जो piezoelectric lighter होता है उसमें जब हैमर जितने ज़्यादा पावर से silicon dioxide के क्रिस्टल को हिट करेगा उतनी ही ज़्यादा वोल्टेज स्पार्क वह क्रिएट करेगा। लेकिन piezoelectric material की कुछ खास बात भी है, इसको रिवर्स भी किया जा सकता है। यदि हम piezoelectric material से सप्लाई ना लेकर यदि इसको हम सप्लाई देते हैं एक बैटरी से तो पॉजिटिव एंड नेगेटिव चार्ज एक अपोजिट फोर्स एक्सपीरियंस करते हैं बैटरी के चार्ज से और कुछ इस तरीके से स्ट्रेच होने लग जाएंगे। और जब हम बैटरी की पोलैरिटी बदल देंगे तो ये वापस कंप्रेस भी होने लग जाएंगे। अब जो डॉक्टर्स stethoscope यूज करते हैं उसमें सबसे पहले एक डायफ्राम होता है और जब stethoscope को हार्ट पे रखा जाता है तो डायफ्राम हार्ट के ओसिलेशन के साथ में कुछ इस तरीके से कंप्रेस एंड स्ट्रेच होता रहता है और डायफ्राम के पीछे piezoelectric material लगा रहता है। डायफ्राम के ओसिलेशन से piezoelectric material में लगे हुए सिलिकॉन और ऑक्सीजन के एटम्स कंप्रेस और एक्सपेंड होंगे जिससे वोल्टेज प्रोड्यूस होगा और इस वोल्टेज को एक इलेक्ट्रिक सर्किट से एम्पलीफाई करके डॉक्टर के ईयर्स तक ऑडिएबल साउंड तक पहुंचाया जाता है जिससे हार्ट बीट को सुना जा सकता है आसानी से। लेकिन दोस्तों यह जो stethoscope होता है यह नॉर्मल stethoscope से अलग होता है।
यदि आपने स्पीकर की वर्किंग वाले इस वीडियो को देख लिया है तो अब आप यह भी बहुत अच्छे से समझ जाओगे कि एक piezoelectric material इस कंप्रेशन और एक्सपेंशन से साउंड वेव को भी जनरेट कर सकता है और एक स्पीकर की तरह आवाज़ भी निकाल सकता है। इसके अलावा एक माइक्रोफोन का भी काम कर सकता है जो आपकी बोली हुई आवाज़ को रिकॉर्ड भी कर सकता है। और एक इंटरेस्टिंग फैक्ट बताता हूँ, जो क्वार्ट्ज वॉच आती है उनमें भी piezoelectric material ही यूज होता है, उसके बिना यह वॉच चल ही नहीं सकती। हमारे थ्री डी वर्ल्ड में आप आना चाहो तो आपका मोस्ट वेलकम है। ज्वाइन करने से आपका सपोर्ट हमें मिलेगा और अपने चैनल की क्वालिटी को हम और ज़्यादा इम्प्रूव कर पाएंगे। Thank you.